Hello friends, welcome back to my channel Mamta ki rasoi में आपका स्वागत है। आज मैं आप लोग से शेयर करने जा रही हूँ gehunke aate ka nasta। बहुत ही सरल तरीके से बनाऊंगी और बहुत ही सिंपल, बहुत कम सामग्री में। तो चलिए हम बनाना शुरू करते हैं gehunke aate ka nasta। तो उसके लिए हम पहले लेंगे एक बर्तन और उसमें हम लेंगे गेहूं का आटा। तो हमने यहाँ पे दो कप गेहूं का आटा लिया है। तो इसको मैं अच्छी तरह से चाल ली थी और दो कप गेहूं का आटा ले ली हूँ। उसके बाद आधा कप हमने यहाँ पे सूजी लिया है, यानी कि रवा। तो दो कप गेहूं का आटा, आधा कप सूजी ले लिया है। उसके बाद हमने यहाँ पे एक बड़ा सा प्याज बारीक काट लिया था। उसके बाद यहाँ पे हमने तीन चार हरी मिर्च काट लिया बारीक। तो आप हरी मिर्च तीखा के अनुसार डालिए, जितना कम ज़्यादा तीखा पसंद करते हैं। उसके बाद यहाँ पे हमने नमक डाल दिया है। तो नमक हम एक चम्मच डाले हैं टेस्ट के अनुसार। उसके बाद यहाँ पे हल्दी पाउडर आधा छोटी चम्मच। उसके बाद यहाँ पे हम डाल देते हैं लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि हमने हरी मिर्च डाली थी तो आप लाल मिर्च तीखा के अनुसार डालिए। तो आधा चम्मच हमने लाल मिर्च पाउडर को भी डाल दिया है। उसके बाद जीरा डाल देते हैं। तो आधा छोटी चम्मच हमने यहाँ पे जीरा को डाल दिया है। उसके बाद यहाँ पे हम डाल देते हैं ये चाट मसाला। तो हमने यहाँ पे चाट मसाला डाला है। आप चाट मसाला के जगह पर नींबू का रस या फिर अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं, अगर आपके पास ये नहीं हो तो। अब हम इन सब चीज़ों को डाल करके और अच्छी तरह से मिक्स कर देते हैं। तो यहाँ हमने मिक्स कर दिया है। उसके बाद हम यहाँ पे पानी डालेंगे। तो थोड़ा थोड़ा सा हम यहाँ पे देखिए पानी डाले हैं। तो हमने आधा ग्लास से भी कम पानी को डाला है और इसको मिक्स कर देते हैं। तो एक बार पूरा पानी आप नहीं डालिएगा, फिर थोड़ा सा और मैं पानी डाली हूँ। तो पानी डाल करके और फिर मिला कर देख लेती हूँ। तो बैटर को हमें डो के तरह नहीं बनाना है, थोड़ा सा हमें गीला बैटर रखना है और ना लिक्विड के तरह हमको घोलना है और ना डो के तरह इसको रखना है, पूरी पराठे के तरह। तो हमको इसको थोड़ा सा गीला बैटर बनाना है। तो आप देख लीजिएगा कि मैं किस तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डाल करके बना रही हूँ, क्योंकि एक बार अगर पानी पूरा डाल देंगे तो अंदाज़ आपको नहीं मिलेगा। तो मैं थोड़ा थोड़ा डाल रही हूँ और मिक्स करते जा रही हूँ। अब मैं यहाँ पे देखिए इस तरह से पानी डाल करके और इतना आपको गीला रखना है। तो बैटर को थोड़ा गीला ही रखिएगा, आप देख रहे हैं ना ये डो के तरह है और ना ही ये लिक्विड के तरह है, मीडियम है। आप देख रहे होंगे किस तरह से आपको बनाना है। तो यहाँ पे इसी तरह से हमने पानी डाल करके और अच्छी इसको मिक्स कर लिया है। इतना गीला ही होना चाहिए। अब इधर हम गैस पे फ्राई पैन को चढ़ा दिए हैं और हमारी फ्राई पैन में हमने डाल दिया है cooking ऑयल और उधर गर्म हो रही है। अब हम इधर नाश्ता को बनाते हैं। तो तेल हमारी उधर गर्म हो रही है। अब हम इधर नाश्ता को तैयार करेंगे। तो यहाँ पे देखिए इस तरह से हम यहाँ पे ले लेंगे बॉल्स। तो बहुत ज़्यादा ना छोटा ना बड़ा, हमने यहाँ पे इतना बड़ा देख लीजिए बॉल्स ले लिया है। तो आप छोटा बड़ा अपना देख लीजिएगा, कर लीजिएगा। तो हमने यहाँ पे इतना बड़ा लिया है। इसको मैं गोल कर लेती हूँ और चिकना कर लिया है इस तरह से पेड़े आकार का। तो देखिए इस तरह से हमने पेड़े आकार का इसको चिकना करके और इस तरह से इसको बना लिए हैं। और इधर हमने यहाँ पे प्याज को काट करके स्लाइस में रख लिया था। तो यहाँ पे हमने दो तीन प्याज को इस तरह से स्लाइस में काट करके गोल गोल रख लिया है। और अब यहाँ पे हम इसमें इसको लगाएंगे। तो देखिए हमने यहाँ पे जो पेड़ा आकार का बना करके रखा था उसमें इसको मैं इस तरह से दबा करके प्याज के स्लाइस को प्रेस कर दे रही हूँ। तो इसमें चिपका दे रही हूँ। तो थोड़ा दबा करके आप प्रेस कर दीजिए इसको, ताकि इसमें अच्छी तरह से चिपक जाए। तो हमने यहाँ पे इसको दबा करके चिपका दिया है। उसके बाद इधर हमारी ऑयल गर्म हो गई है। गैस पे हमने जो ऑयल को रख दिया था फ्राई पैन में, तो ऑयल गर्म हो गई। अब हम इस तरह से नाश्ते को जो बनाए हैं उसको मैं इसमें डाल दी हूँ। और डालने के बाद फिर हम इस गैस को धीमा कर दिए थे और उधर उधर हो रहा है। फिर मैं दूसरा इसी तरह से नाश्ता फिर तैयार कर लेती हूँ। तो इसी तरह से गोल कर लेना है और फिर गोल करके फिर से मैं प्याज की स्लाइस इस तरह से लगा करके इसको प्रेस कर दे रही हूँ। और प्रेस करने के बाद फिर से मैं ऑयल में इसको डाल दे रही हूँ। तो इसी तरह से आप नाश्ता तैयार करते जाइए और ऑयल में डालते जाइए। तो अब देखिए एक तरफ से दो तीन मिनट धीमी आंच पे हमने छोड़ दिया था ताकि अच्छी तरह से ये सिक जाए। तो देखिए अच्छी तरह से एक तरफ से गोल्डन हो गई है, कलर अच्छा आ गया है, क्रिस्पी हो गई है। अब मैं दूसरी तरफ भी इसको पलट देती हूँ और दूसरी तरफ भी इसको मैं इसी तरह से कर लूँगी कुरकुरा। तो देखिए दूसरी तरफ भी हमने इसको पलट दिया और दोनों तरफ से अच्छा सा कलर इसमें आ गया है। अब मैं इसको छान करके प्लेट में निकाल लेती हूँ। तो इसी तरह से आप भी छान करके और एक प्लेट में निकालते जाइए। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है और कितना अच्छा देखने में लग रहा है। खाने में तो आप खा करके बताएंगे कि कैसा आपको लगा। और जो बचा हुआ नाश्ता है बस इसी तरह से हम फ्राई पैन में डालते जाएंगे और बनाते जाएंगे। तो ये हमारा नाश्ता बन करके बिल्कुल तैयार हो गया है। अब इसे आप सॉस, चटनी किसी भी चीज़ के साथ खाइए, बहुत पसंद आएगी। बच्चे को भी, बड़े को भी, सभी को पसंद आएगी। एक नया सा नाश्ता है। तो अगर हमारा ये gehunke aate ka nasta बनाने का तरीका आपको पसंद आया हो, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, फ्रेंड्स फैमिली के साथ शेयर कीजिएगा। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय फ्रेंड्स।